Hello Friends, मैं उसर स्वति सिंग और आपका स्वागत है आपकी YouTube चैनल Mathematy पर चलिए Friends, आज की Class Start करते हैं जो की 28, 32, 16, Shift 3 का है यहीं कि Shift 1, Shift 2 complete हो चुका है यह है Shift 3 ठीक है चलिए Start करते हैं लेकिन उसे पहले यदि आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe कर लिजी, bell icon को press कर लिजी, चलिए आज का पहला question देखते हैं। चलिए friends, पहला question देखते हैं, तो पहला question धी हाइट को 1440 तो white को क्या होगा? तो देखते हैं पहले height को 1440 कैसे लिखा गया है friends, तो उसको देखते हैं, ठीके? तो देखे, height यने convers हिप, आपको पता है यदि आपको नहीं पता है तो मैंने coding और decoding पहली class है उसको आप देख सकते हैं फिंट्स तो कि numbering याद हुने बहुत ज़रूरी है तो देखिए h की numbering क्या होती है तो h जो है कौन से rank पे रहता है तो वो 8 पे रहता ठीक है तो h का 8 rank हो गया i का जो हो गया 9 हो गया d का जो हो गया 4 हो गया और e का क्या हो गया 5 हो गया ठीक है और सब की आपस में हम multiply करते हैं और देखते हैं क्या 1440 आता है की नहीं ठीक है देखिए 8,9,72, गुड़े 4,5,20 ठीक है अब हम कर देए तो 0, 2,4 और 2,14 यानि की 1440 यदि height के numbering को हम लिखके multiply कर देए तो 1440 आ गया ठीक है ऐसे ही हम wide को भी कर देए wide है w, i, d, e आपको पता है की w का numbering जो होता है वो 23 होता है i का जो होता है वो 9 होता है और d का 4 और e का 5 होता है ठीक है देखी friends मैंने क्या क्या white का numbering लेग दिया अब हम आपस में क्या करते है multiply करते है ठीक है तो 9,3 के 27 आपका जो carry हो जाएगा 2 हो जाएगा नदुन्य 18, 18, 22 20 गुडे 4, 25, 20 0 का multiply करेंगे तो 0 2 सते 14 2 से 0 का करेंगे तो 0 और 1 हो जाएगा दो दुना के 4 यानि कि 4,140 जो हो जाएगा वो white का number आजाएगा यानि कि option number आपका C बिल्कुल सही है चलिए next question देखा जाए चलिए friends आपका value song question नहीं कि यदि कोई ब्यक्ति किसी पंक्ती में दोनों और से चौध हैं अस्थान पर है और तब पूछा जाएगा कि उस पंक्ती में total लो कितने हैं तो आपको पता है फ्रेंट्स formula क्या होता है total बरावर होता है left plus right minus 1 आप कर देजिए 14 भी left है right भी 14 ही है minus 1 कर देते हैं 14-18 में minus 1 कर दिया जाए तो आपके total जो हो जाएगे उस पंक्ती में 27 हो जाएगे यानि कि option number आपका D बिल्कुल सही है चलिए next question देखा जाए चलिए next question देखा जाए तो next question यह कि नेम्रिखित समिक्रण को सही बनाने के लिए किन्नी दो चिन्हों को आपस में बदल दिया जाना चाहिए इसमें option 4 है इसमें से आप 3 option कर लीजिएगा लेकिन आपका 10 नहीं आएगा जो correct है friends में वही कर रहे हो क्योंकि time बहुत जादा लग जाएगा और हमको time save करना है चलिए देखे इसमें जो D option है बिल्कुल सही है यानि कि D में यदि plus जो है उसको आप divide में करिए और जो divide है उसको plus में उस sign को change करना है तो चलिए आते हैं 3 है और 3 को कहा जा रहा है कि उसके बाद plus है plus को आपको divide में change करना है उसके बाद 2 है ठीक है आगे जो है गुणा है गुणा के कोई बात नहीं कहीं जाए रही यहां गुड़ा 6 ही होगा, अब आजा रहा है कि 4 भागा 5, यानि कि 6 के बाद क्या है, माइनस है, माइनस की बाद क्या है, 4 है, और यहां कहा जा रहा है कि प्लस को भागा में और भागा को प्लस में चेंज करिए यानि कि यहाँ पर भागा के जगा क्या हो जाएगा आपका 5 हो जाएगा और प्लस हो जाएगा और फिर हो जाएगा आपका 5 अब हम चिक करते हैं क्या कि आपका जो हमने साइन चेंज किया है उसकी बाद हम calculation करें तो 10 आता है कि नहीं ठीक है पहले आपको पता है बोड़ा मास यानि कि भाग जोग का मतलब होता है पहले हम भाग का काम करेंगे तो देखिए यहां 3 है तो भाग का काम है तो हम इसको 2 से multiply कर सकते हैं multiply उल्टा करके ठीक है यह हो जाएगा माइनस 4 प्लस 5 यह हो जाएगा आपका 236 यह हो जाएगा ती तिली के 9 माइनस 4 प्लस 5 यानि कि 5 में से माइनस 4 जाएगा तो यहां प्लस 1 हो जाएगा यानि कि आपका क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा और option नंबर आपका जिसमें 10 है 10 आ गया, आपको लाना था कि calculation करके 10 लाना है, यानि कि option वाला D बिलकुल सही है, चलिए next question देखा जाए, चलिए फिर अगला question भी आपका coding और decoding से है, जिसमें कहा गया है PORT को इसे code किया गया है, M U C E को इसे code किया गया है, तो computer को आप किसे code करेंगे, ठीक है, तो चलिए फि M है, तो M का code जो हो जाएगा, आपका 6 हो जाएगा, P है यहाँ, P का code आपका 2 हो जाएगा, और U जो है, आपका 5 हो जाएगा, और T जो है, आपका यहाँ है, तो T का 1 हो जाएगा, और E जो है, आपका यहाँ है, तो 8 हो जाएगा, और R जो है, यहाँ है, तो R का 0 हो जाएग से ही है चलिए फिनिस नेक्स कोशन जो है आपका 45 जो है यदि जे एस यू एस को ईजड एन पी एन कोड़ित किया जाए तो जैक को निस्चीत कोड़ भासा में कैसे किया जाएगा ठीक है ये पूछा जारा दोस्तों चलिए देखते हैं कि जे से ये कोड़ किया गया उसके बा अनिस होता है वैसे ही यहां भी यू का 5 हो जाएगा जेट का 26 एन का 14 पी का 16 और ऑर एन का 14 होता है ठीक है फ्रेंट्स यानिकि 10 के बाद आपका 5 आ रहा है यानिकि इसकी बीच क्या किया जा रहा है है माइनस 5 घटाया जा रहा है तब यह तो 10 में से 5 घटेगा तो 5 आ जा यदि 5 में से 5 खटा दिया जांज फो विल्थ। सही है आपका सीमपले सीवाति यह अएगा और यहां है 16 यहां है 1930-5 माइनस पांच जाएंगा तो सिम्पल सी बात है कि यहां 14 यानिक इतना यह हो गया कि जो कोड किया है करको किया गया किया चीकाषण जै को variance को भी से होते हैं वह होता है यानि कि 5 जो होता है अब एको ये में से 5 पोड़ाई तो क्या आएगा एधि पहला गटाएंगे तो जैट फिर वाई फिर एक्स फिर आपका डबलू फिर यू और याने कि आपका यहां 5 खटाने पर क्या जाएगा आपका यू आज आएगा फिर एदे सी म फिर आपका x, 5 घटाने पर आपका क्या जाएगा, x आजाएगा, वैसे ही यदि k, 11 में से यदि आप माइनस 5 घटाएगे, 11 में से 5 घटाएगे, तो 6 आएगा, और 6 जो होता है, आपके f की अस्थान पे होता है, ठीक है? यदि option आप चेक करेंगे, तो e, v, x, f, यानि की ये v है, ठीक है? यू मत समझेगा, ये आपका b है, तो e, v, x, f जो होता है, ये आपका सही है, यानि की option number b आपका बिल्कुल correct है, चलिए, next question देखा जाए, चलिए friends, next question, देखे, अर्थमेटिकल कैलकुलेशन से, तो इसमें दिया गया प्रतीकों के सही सेट करें, यानि की इसमें प्लस भाग जोड़ दिया गया, कैसी किया जा, इसमें वो साइन रखा जाए, कि चौदा आ जाए, ठीक है, तो तीन में कर नहीं रही हो, जो आंसर है, वही कर रही हो, जिस गया है, क्या है, साथ, और उसके बाद हम क्या लिखेंगे, उसके बाद हमको लिखना है, भाग, ठीक है, फिर उसके बाद आपका साथ है, और इसको ऐसा कैलकुलेट किया जाए, कि आपको चौदा आना चाहिए, तो देखिए, पहले हम भाग करेंगे, फिर गुणा, फिर छोड़ धाना की साथ से सॉत कर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका एक होजाएगा फिर ये साथ प्लस साथ एककम साथ और और साथ स्प्त्रैइगा चोड़ा हो जाएगा यानि की बिल्कुल ड शही है चलिए next question देखा जाए चली friends ये आपका कुछ standard series दिया गया है उस series को solve करते हैं जो कि आपके सामने है कि triangle है फिर work है इसका multiply करने के बद आपका 48 आएगा फिर यहां आपका गोला है फिर आपका यहां त्रिभूज है इसका multiply किया गया तो 24 आया फिर यहां आपका चत्रभूज है और इसमें गोला का multiply किया गया तो 8 आएगा ठीक है लेकिन अब पूछा जा रहा है कि अब चत्रभूज को triangle यानि कि त्रिभूज में multiply किया जाए तो क्या आगा क्या आएगा ठीक है चली friends देखते हैं कि यदि हम त्रिभूज और वर्ग का क्या क्या वैल्यू रखें कि 48 आएगा तो देखी friends यदि हम त्रिभूज का जो है वैल्यू हम 6 रख दें और वर्ग का आठ रख दें तो 2848 आपका हो जाएगा ठीक है अब देखिए यहां 24 है यहां पिता है कि मैं त्रिभूज का क्या वैल्यू रखा था तो चैहां था यहां तो हम 6 रखेंगे क्या था हम चैरा थे तो यहां 4 का किसमे गुणा करा जाए कि 8 होगा तो 2 में गुणा करिए तो यहां हो जाएगा 4 दुना के 8 ठीक यह भी हो गया अब देखिए आपको सारे जो आपके दिये गए थे triangle, square या circle सबके value पता है आप वहां से कर सकते हैं यानि कि यह है चत्रभूज चत्रभूज की value क्या है यहां पर दोस्तों तो 2 है यहां 2 हो जाएगा और triangle triangle की value हमने क्या रखा है 6 रखा है तो यहां 6 रखेंगी यानि कि इसकी value जो हो जाएगी आपकी 12 हो जाएगी यानि option चेक करेंगे तो option B आपका बिल्कुल सही है चलिए अगला question देखा जाए चलिए 20 है फिर 33 है फिर 58 है फिर question marks पर क्या होगा तो 26 में हम 3 जोड़े तो इंतीस आएगा और 33 में हम 5 जोड़े तो 38 आएगा और 38 में हम 6 जोड़े तो क्या जाएगा आपका 44 आजाएगा और 44 में हम 7 जोड़ें तो 7,4,11, जब चार एक 5 हो जाए चार और एक 5 यानि कि क्या हो जाएगा यानि कि आपकी कुशन मांक सी जब पे क्या आएगा 44 आएगा यानि कि प्लस 3 4 5 का ऐसे ही इंक्रिमेंट हो रहा है ठीक है यानि कि option चेक करेंगे तो option आपका पर भी बिल्कुल सही है चली अगला कोशुन देखा है चली भर अगला कोश्चन要 है यह अपका अर्थ मेटिकल कैलकुलेशन उस खुला सब्सक्राइब गुणग का का कोशुन है pajakkin एंटमग स का अर्थ गुणा सितन प्लस क माइनस है तो यह गुणह का अर्थ क्या है तो गुणे का अर्थ क्या है आपका प्लस है ठीक है प्लस लिखा उसके बाद आपका 3 दिया गया है और 3 के बाद क्या है आपका प्लस 2 है तो यह चेक करना है कि प्लस का अर्थ क्या होगा तो प्लस का अर्थ इसमें दिया गया है भागा ठीक है ये आपका भागा हो गया उसके बाद क्या है दो है और इसको कर दिया गया है कोस्टक में उसके बाद कहा गया है कि माइनस 6 यानि माइनस का अर्थ देखा जा तो माइनस का अर्थ क्या है गुणा है और उसकी बाद लिखना है आपको 6 फिर भागा है तो भागा का अर्थ होता है माइनस इसमें दिया गया है और हो जाएगा आपका यह चाप ठीक है चली फ्रेंट्स अर्फमेटिकल का रूल है कि पहले जो को स्टक में है उसको हम सॉल्ब करते हैं तो पहले को स्टक का स्वल्ब करते हैं यानि कि ये 7 हो जाएगा, प्लस 3 है, और भाग हो जोक, यानि कि पहले हम भाग करेंगे, तो यहाँ पर है भाग, ठीक है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं, भाग को यदि है तो उसको 1 बटा 2 के रूट में लिख सकते हैं, यानि कि यहाँ हो जाएगा आपका 3 बटे 2, यानि कि multiply 6 6-4, ठीक है, अब यहाँ हम calculation करें, तो हम 2 और यहाँ एक रहता है, जहाँ कुछ नहीं, उसका हर जो होता है, एक होता है, तो हम यहाँ लेते हैं LCM, यहाँ हो जाएगा 2 सत्य 14 और 3, और यह हो जाएगा 2, यह हो जाएगा 6-4, 14 और 3 हो जाएगा 17 और 17 बटे 2, गुणे 6-4, ठीक है, दो काईधी हम भाग दें, तो 2, 8, 16 और 2, 10, यानि कि 8, 5, 6-4, ठीक है, अब इसका calculation किया जाए, तो आप तो भाग का calculation खतम हो गया, भाग के बाद क्या होगा, गुणा होगा, आप ऐसा मत करिएगा, कि 6 का 4 में से घटा के, और 2 से multiply करेंगे, तो हमीसा answer आपका गल 48 और 48 तीन आपका account हो जाएगा, और दसंबलू जो है, एक अंग के बाद लगा है, तो आप दसंबलू एक अंग के बाद लगा देंगे, ठीक है, अब यहाँ माइनस 4 है, अब इसको घटा दीजे, कि account में से 4 जाएगा, तो क्या आएगा, आपका 47 आएगा, ठीक है, तो option च नीचे कथन और उनके बाद कुछ निसकर्स दिये गए है, आपको दिये गए कथनों को सही मान कर चलना है, चाहें वो समाने ग्यात तत्यों से भिन प्रतीत होते हैं, ठीक है, कथन यह है कि यूवा बहुत महत्वकांची है, दूसरा है, बहुत सारे बुरे लोग यूवा प आपका कंक्लूजन यह है कि यूवाओं को नहीं पथा कि किस पर विस्वास किया जाए, कहीं इस दोनों जो कथन ते कहें विस्वास की बात की गई, कहें महत्वकांचा की बात की गई, कहें विस्वास की बात नहीं की गई है, तो आप्शन नमबर एक बिल्कुल गलत है, द बिल्कुल करेक्ट है और option में केवल निसकर सेकेंड अनुसरान करता है option भी बिल्कुल सही है चलिए next question देखा जाए जो कि आपका coding और decoding से है friends यानि कि आप सो सकते है कि coding और decoding बहुत ज्यादा important जो है आपका सलेबस में ये chapter है जिसे की 3-4 question तो आने ही आने है चलिए इस question को देखते है चलिए friends अगला question देखते है तो question अमारी है कि यदि किसी कुट भासा में school को F, P, U, B, B, Y लिखा जाता हो तो college sabda के लिए beach का अच्छर क्या होगा, ठीक है तो देखे इसमें क्या किया गया है और जैसे code किया गया है वैसे ही college का किया जाएगा और उसमीं से beach का alphabet यानि कि अच्छर पूछा जा रहे ठीक है तो देखिए friends, S के बाद F आता है, तो ऐसे करने से अच्छा है कि हम पहले numbering ही लिख लेते हैं, क्योंकि जोड़ घटा ना हमको असानी से कर लेते हैं, S की numbering 19 होती है, C की 3 होती है, H की 8 होती है, O की 15 होती है, O की 15 होती है, और L की 12 होती है, S की F का क्या होता है, S 6 होता है, P का 16 होता है, U का 21 होता है, B का 2 होता है, B का 2 होता है, और Y का 25 होता है, ठीक है, देखिए friends, क्या किया गया है, कि 19 से 6 हो गया है, इसमें हम ये करेंगे, कि 19 से 6 क्या किया गया है, कि हो गया है, 19 को यदि हम 13 घटा दें तो आपका 6 आजाएगा बिल्कुल सही है ठीक है देखते हैं कि यही प्रोसेस आगे वाला जो अल्फाबेट है वो काम करता है कि नहीं करता है तो देखी C क्या है 3 है उसके बाद 16 आगया है तो C में से यदि हम माइनस 13 कर दें तो क्या आएगा तो देखी C में से यदि आप माइनस 13 करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा 13 घटाएंगे तो आपका 16 पर ही आएगा 13 के बाद क्या आएगा B आएगा C में से यदि हम 13 घटाएंगे तो पहले B फिर उसके बाद A फिर Z, फिर Y, फिर आपका आएगा X, फिर W, फिर V, U, फिर आपका आएगा T और उसके बाद आएगा आपका Q, T के बाद क्या आएगा? Sorry, T के बाद आपका S आएगा, S के बाद R आएगा और R के बाद आपका जो आएगा, वो Q आएगा और Q के बाद P आएगा यानिकि आपने 13 घटा दिया तो क्या आएगा आपका P आजाएगा ठीक है तो वैसे ही फ्रेंट्स यदि 8 में से 13 घटाएगे तो 21 कैसे आएगा यदि 8 में से 8 घटा दिये तो आपका आजाएगा Z पर आजाएगे और Z में से 5 घटा देंगे यानिकि 26 में से 5 घटाएगे तो 21 और 21 जो होता है यानि कि U हा गया आप देखें यहां है 15 का बोल सब्सक्राइब James तो मैससरा में सब्सक्राइब फिर उसलिवके गटेंगे गटेंगे stan चप्युट busy y आजाएगा, same, वैसे ही calculate करना है, जैसे कि, आपने किया है, वैसे यदि हम minus 13 कर देंगे, तो c में से minus 13 घटाएंगे, तो यहाँ पर आपका आजाएगा P, जैसे कि अद्धी आपको थोड़ा पहला question कर लिए, तो यहाँ से भी कर सकते हैं, जैसे कि, हम c में से minus 13 घटाएंगे, तो क्या आगया, P आगया, ठीक है, O से यदि हम minus 13 करते हैं, O से यदि हम minus 13 कर देते हैं, तो O मिसे हम यहाँ भी किये थे minus 13, यानि कि, O से minus 13 करेंगे, तो आपका B आजाएगा, L में minus 13 करेंगे, L में क्या है आपका, minus 13 की आजाए तो L में हम minus 13 की है तो क्या आगया था? Y आगया था यानि कि यहां भी हम minus 13 कर दें तो यहां भी Y आजाएगा फिर देखे यदि E की बात की जाए तो E में से यदि हम 13 घटाएंगे friends तो E में से 13 5 घटा देंगे तो यहां इधर आजाएंगे हम फिर 8 घटा देंगे तो यदि 26 में से 8 जाएगा तो आपका क्या आएगा? आपका 26 में से 8 जाएगा तो आपका आजाएगा 18 यानि कि आजाएगा आपका क्या? R ठीक है? फिर वैसे ही यहां है G का ranking क्या होती है? आपकी 7 होती है और 7 में से यदि आप 13 घटा देंगे तो इधर 7 हम घटा दिये तो आजाएगे हम लोग जेड पे फिर 7 7, 5, 12 यानि कि 7, 6 6 और घटा देंगे तो क्या 26 में से 6 घटा देंगे तो क्या आजाएगा? आपका 20 और 20 जो होता है आपके T पे होता है ठीक है? वैसे ही यदि 5 में से हम माइनस 13 घटा दें तो सिंपल सी बात है कि यदि यहीं हम E में से 5 घटा देंगे तो क्या हो गया है? आपका R हो गया है तो option आईए चेक कर लेते हैं आपका option यहीं पूछा गया है कि बीच में कौन सा है? देखिए यह यह हो जाएगा यह हो जाएगा बीच में क्या होगा? आपका Y हो जाएगा यानि कि option number आपका D बिलकुल सही है चले अगला question देखा जाए अगला question यह है कि 70 ब्यक्तियों कि किसी party में בעvang अंग्रेजी बोल सकते हैं और था 26 प्रेंच बोल सकते है बावन जो लोग है आपके už अंग्रेजी बोल सकते हैं और ऑन लोग जो है वो आपकी France देखिए फ्रinच देखिए फ्रेंट्स पहले तो अंग्रेजी और फ्रेंच का तो पता है लेकर हम पहले निकालते हैं कि दोनों लेंग्विज जो है कितने लोग बोलते हैं तो दोनों लोग जो बोलने वाले हैं वो कितने लोग है यानि कि आपका हो जाएगा 52 प्लस 20 माइनस 20 नहीं यह 26 है ठीक है 26 माइनस 70 तो इतने दोनों लोग बोलने वालों कि संख्या कितनी हो जाएगी 8 यानि कि यह बीच में 8 लोग जो है जो अंग्रेजी और फ्रेंच दोनों बोलते हैं अब आते हैं क्योश्चन पर तो क्योश्चन है आपका कि कितने ब्यक्ति अंग्रेजी बोलते हैं कितने ब्यक्ति फ्रेंच बोलते हैं 20 में लोग जाएगा 8 लोग संख्या है तो यह ंग्रेजी के झार्थ ऑन के हो जाएगा लोग ऑप का तीसरा sureck न सरीं कितने ब्यक्ति और येंदे defilis दोनों सकते हैं 12 में जाईर गूल चार उर यह जाएगा नियाने पहले ही निकाल दिया कि दोनों जो बोलेंगे वह आठ लोग होंगे ठीक है चलिए नेक्स कोश्छन देखा जाये चलिए अगला कोश्छन देखते है तो अगला कोश्छन यह है आपका बलड रिलेशन से कि पी एका पिता है यानि यहां हो जाएगा ए और पीता जी हो करिस्टा जाएगा प्zugemक्ण एप्रिय हो जाएगो थो यहां कि भी मुट्स आल झायक को यह हों दूच की माह Alf जाएगा क्वैंगा जो एस की भेहन है जो एस की में यहां हो जाएगी किया तो जो की मातंいる हुटार गी जर्स Ride माता हो जाएंगी और जो हो जाएंगे पिताजी हो जाएंगे तो अब हो गया कोश्चन कि एका एल से क्या संबंद है एका जो है एल से क्या संबंद है तो देखिए क्या कहा जा रहा है दूसरा कोश्चन में कि एका के से क्या संबंद है तो एका के से क्या संबंद है यह दोनो पी क्या हो जाएंगे ससूर हो जाएंगे यानि कि option number आपका सी बिल्कुल सही है चलिए next question देखा जाए अब उसके आगे कहाँ जाएंगे कुछ सेव मीठे कुछ सेव मीठे हैद यानि कि सेव भी कुछ मेठे है यानि कि या ब बाला works कशा जा रहा है ये कहा जा रहा है आगे कहा जा कि जेनी एक मीठा फल खा रही है अब कोशन एक निम्न में से कौन सा अनुमान इस चित रूप से सकते हैं जेनी एक सेव खा रही है ये नहीं जेनी एक मीठा फल खा रही है तो देखिए फ्रेंट्स ये डाउट है कि सेव कुछ सेव तो मीठे ह कुछ सेव मिठे हो सकतर है तो खट घ्र कोंगे क ?ीचर अपिश्री अगलत मण और तुछ लिए कुछ सेव नित धर के रहे हैं। जेनी जो है आम खा रही है इसका संभावना सबसे ज्यादा है बिल्कुल फ्रेंड्स जेनी जो है आम खा रही है क्योंकि पूरा आम मीठा है पूरा आम मीठा है कहीं खटी नहीं है क्योंकि पहले ही कहा गया इस्टेट्मेंट में कि पूरा आम मीठा है तो मीठा आम जो हो सकत देखते हैं तो लास्ट कोशन देखते हैं तो लास्ट कोशन है कि इन में से बिसंपद को चुरिए जैसे कि ऑप्शन है GMT, UTC, EDT, BMI इसमें जो आपका ऑप्शन चौथा है गलत है क्योंकि फिर्स देखिए GMT का मतलब होता है GMT, UTC का मतलब Time होता है GMT, UTC का होता है Universal Time, Coordinate और EDT का होता है Strand Daylight Time आप इसको थोड़ा चेक कर लिजेगा मुझे थोड़ा याद नहीं आ रहा था EDC का होता है Strand Daylight Time और BMI का होता है Medical Definition of Body Mass Index देखिए तीन जो option है वो time से relate है तीन जो option जो है वो time से relate है और चौथा option जो है वो आपका index से है तो यही आपका चारो option में से भीन है यानि कि option number D बिलकुल correct है चली फ्रेंड्स आज का तीसरा सफ्ट भी सिफ्ट भी complete कर दिया गया यदि आपको class अच्छी लगे तो like, share, comment जरूर करिएगा मिलते हैं next class में thank you friends